हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Indian air force group C के रिजल्ट के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में अब आपके एक और एयरफोर्स स्टेशन ने आपके Indian air force group C के रिजल्ट को जारी कर दिया है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन से एयरफोर्स स्टेशन ने अपने रिजल्ट को जारी किया है तथा और भी एयरफोर्स स्टेशन जिनके रिजल्ट अभी तक नहीं आए हैं, तो जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले जितने भी अपडेट्स हो Indian air force group C के रिगार्डिंग सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यदि मैं बात करूँ Indian air force group C result updates के ऊपर, तो सबसे पहले मैं बता दूँ उन एयरफोर्स स्टेशन के बारे में जिनके के रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करूं तो आपका प्रयागराज एयरफोर्स स्टेशन का दोस्तों जो रिजल्ट है उसको जारी कर दिया गया है। तो इस लिस्ट में दोस्तों दूसरे नंबर पे आपका आता है three B R D Chandigarh. Three B R D Chandigarh के रिगार्डिंग भी स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे, तो दोस्तों आपका three B R D Chandigarh का भी रिजल्ट जो है उसको जारी कर दिया गया है। तीसरे नंबर पर दोस्तों आपका लोहे गांव पुणे का भी रिजल्ट जो है उसको जारी कर दिया गया है। और आपका अभी तक स्किल टेस्ट का admit card नहीं मिला है तो दोस्तों आप जा कर के एक बार पोस्ट ऑफिस से ज़रूर पता कर लेंगे कि आपका admit card आया है या नहीं आया है। अब नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों इस वीडियो में कि कौन से एयरफोर्स स्टेशन ने अपने रिजल्ट को हाल ही में जारी किया है। तो जैसा कि आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो दोस्तों, ये जो रिजल्ट लिस्ट है आपके नागपुर एयरफोर्स स्टेशन की फाइनल लिस्ट लग चुकी है, जो कि आपका रिटन एग्जामिनेशन की फाइनल लिस्ट लग चुकी है। और आपका इसमें दोस्तों आपको बताया गया है कि जितने भी ट्रेड्स थे और जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं आपके रिटन एग्जामिनेशन के, उनका रिजल्ट यहाँ पे जारी कर दिया गया है और इनको बुलाया गया है स्किल टेस्ट के लिए। तो इसमें कौन-कौन से आपके ट्रेड्स के रिजल्ट को जारी किया गया है और कब है आपका स्किल टेस्ट, दोस्तों इसके रिगार्डिंग भी हम जानेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपकी फाइनल लिस्ट लग चुकी है और यहाँ पे जो नाम है आपके मेंशन किए हो गए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दोस्तों एम टी एस ट्रेड के लिए जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई किए थे नागपुर एयरफोर्स स्टेशन के लिए 12 नवंबर 2021 को जिनका भी एग्जामिनेशन था 9 बजे से लेकर के, तो दोस्तों उनका जो लिस्ट है यहाँ पे लग चुका है और यहाँ पे सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के नाम दिए हुए हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे इस लिस्ट में पहली बार नागपुर एयरफोर्स स्टेशन की दोस्तों लिस्ट में आपको कट ऑफ मार्क्स भी देखने को मिलेंगे, यानी आप अपने मार्क्स को देख सकते हो कि आप कितने मार्क्स स्कोर किए हो। यहाँ पे दोस्तों आपके मार्क्स मेंशन किए हुए हैं। जैसा कि मैं बात करूँ कि आपका राहुल कुमार, जिनका कि फादर्स नेम यहाँ पे दिया हुआ है, उनका यहाँ पे जो पे जेंडर मेंशन किया हुआ है, साथ ही साथ दोस्तों उनका डेट ऑफ बर्थ यानी डी ओ बी भी दिया हुआ है। और नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों उनके मार्क्स के बारे में, तो इन्होंने 30 नंबर स्कोर किए हैं। तो इस लिस्ट में आप देख सकते हो कि आपने कितने मार्क्स स्कोर किए हैं। ये पेपर दोस्तों आपके 100 मार्क्स का था और अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और 80 प्लस आपने स्कोर किया है दोस्त, तो आप सेफ जोन में हो। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों कि आपके और कौन से ट्रेड्स का रिजल्ट जारी किया गया है। तो दोस्तों आपका हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए जो भी स्टूडेंट्स हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए अप्लाई किए थे, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि आपका ये जो रिजल्ट लिस्ट है ये 11 और 12 नवंबर दोनों की रिजल्ट लिस्ट है। तो यानी 11 और 12 नवंबर को अगर आपने भी एग्जामिनेशन दिया था एयरफोर्स स्टेशन कानपुर का, तो दोस्तों आपका जो रिजल्ट है उसको जारी कर दिया गया है।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि आपके नेक्स्ट ट्रेड के बारे में। तो आपके हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए भी जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई किए थे उनका भी दोस्तों जो रिजल्ट है उसको जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो को मेरा लाने का मेन मोटिव यही था कि आप अपने कट ऑफ मार्क्स वगैरह को देख लो, साथ ही साथ आपको रिजल्ट के रिगार्डिंग कुछ अपडेट्स मिल जाए। तो उम्मीद करता हूँ कि सारी जानकारी दोस्तों आपको समझ में आ गई होगी, और अगर आ गई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ ही साथ दोस्तों आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं या फिर हमारे TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां मैं आपके सभी प्रश्नों का जवाब जरूर देता हूं और साथ ही साथ जितने भी अपडेट्स आते हैं Indian Air force group C के रिगार्डिंग सबसे पहले मिलते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।